प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? आशा है आप सभी अपने घरों में सुरक्षित हैं और साथ में अपनी पढ़ाई कर रहे हैं। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे क्रिया किसे कहते हैं और क्रिया के कितने प्रकार होते हैं। क्रिया को वर्ब भी कहते हैं। इंग्लिश ग्रामर में आपने वर्ब के बारे में पढ़ा होगा। आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो। सबसे पहले आपको एक चित्र दिखाई दे रहा है और चित्र में क्या-क्या हो रहा है, सबसे पहले आप देखिए क्या-क्या हो रहा है। चित्र में हम देख रहे हैं सूरज उदय हो रहा है, लड़की झूला झूल रही है, एक लड़की कूद रही है, पक्षी बैठे हैं और कुछ लोग सैर कर रहे हैं। चित्र में हमने देखा सूरज क्या कर रहा है, निकल रहा है, उदय हो रहा है। पूर्व दिशा में क्या हो रहा है, लाली छाई है। गुलाब के फूल क्या कर रहे हैं, खिल रहे हैं। पक्षी क्या कर रहे हैं, बैठे हैं। एक लड़की क्या कर रही है, झूला झूल रही है। दूसरी लड़की क्या कर रही है, कूद रही है। और लोग क्या कर रहे हैं, सैर कर रहे हैं। यहाँ पर हमने देखा कुछ काम अपने आप हो रहे हैं और कुछ काम लोगों द्वारा किए जा रहे हैं, जैसे कि सूरज का निकलना। सूरज का निकलना ऐसा कार्य है जो अपने आप हो रहा है। पूर्व दिशा में लाली का छाना, ये भी अपने आप हो रहा है। गुलाब के फूल खिल रहे हैं, ये भी अपने आप कार्य हो रहा है। लेकिन पक्षी बैठे हैं, लड़की झूला झूल रही है, लड़की कूद रही है, लोग सैर कर रहे हैं, ये कार्य लोगों के द्वारा किए जा रहे हैं। आइए कुछ और उदाहरण देखते हैं। यहाँ पर आप देख रहे हैं बच्चे खेल रहे हैं, तो खेलने का कार्य बच्चों के द्वारा किया जा रहा है। माली फूल तोड़ रहा है, फूल तोड़ने का कार्य माली के द्वारा किया जा रहा है। नदी बह रही है, यहाँ पर नदी अपने आप बह रही है। तो इन चित्रों में भी हमने देखा कि कुछ कार्य अपने आप हो रहे हैं और कुछ कार्य लोगों के द्वारा किए जा रहे हैं। तो जो कार्य लोगों के द्वारा किए जाते हैं उसे हम कर्ता कहते हैं, यानी कार्य को करने वाले को ही हम कर्ता कहते हैं। तीसरे वाक्य में नदी बह रही है, नदी का बहना अपने आप हो रहा है, तो इस वाक्य में हमारा कर्ता नहीं है। चलिए एक छोटी सी कहानी देखते हैं। ये कहानी राजप्पा की है और देखते हैं कि राजप्पा क्या कर रहा है। राजप्पा सीढ़ियों के पास गया, ऊपर जाकर उसने एक बार झांक कर देखा, फिर जल्दी से दराज खोली। एल्बम ऊपर ही रखा हुआ था। पहला पृष्ठ खोला, उन वाक्यों को दोबारा पढ़ा, उसका दिल तेजी से धड़कने लगा। उसने एल्बम को झट से कमीज के नीचे छिपा लिया, फिर दराज बंद कर दिया, सीढ़ियाँ उतरकर घर की ओर भागा। इस छोटी सी कहानी में हमने देखा राजप्पा क्या-क्या काम कर रहा है। ऊपर जाने का काम कर रहा है, झांक कर देखने का काम कर रहा है, दराज खोलने का काम राजप्पा ने किया, पृष्ठ को खोलने का काम राजप्पा ने किया, पढ़ने का काम राजप्पा ने किया और साथ में दरवाजे को बंद किया, सीढ़ियाँ उतर कर वापस आया, भागने का काम राजप्पा ने किया। नीले रंग के ये सभी शब्द हमें बता रहे हैं कि राजप्पा ने क्या-क्या काम किया और जो काम किया जाता है या अपने आप होता है उसी को हम हिंदी व्याकरण में क्या कहते हैं, क्रिया कहते हैं। आइए परिभाषा देख लेते हैं। किसी कार्य के होने या करने का बोध कराने वाले शब्दों को हम क्रिया कहते हैं।
हमारे आसपास जितने भी कार्य होते हैं वो दो प्रकार से होते हैं, या तो अपने आप होते हैं, प्रकृति के द्वारा होते हैं, या फिर वो कार्य मनुष्यों के द्वारा किए जाते हैं। जो कार्य प्रकृति के द्वारा होते हैं, अपने आप होते हैं, वहाँ पर क्रिया अपने आप होती है। लेकिन जो कार्य मनुष्यों के द्वारा किए जाते हैं वहाँ पर उसको करने वाला एक कर्ता होता है, तो कर्ता के द्वारा कार्य किया जाता है। हर भाषा में क्रिया का बहुत बड़ा महत्व होता है। किसी भी वाक्य की रचना करने के लिए क्रिया का बहुत बड़ा महत्व होता है। जब हम वाक्यों में क्रिया का प्रयोग कर देते हैं तो क्रिया के रूप में परिवर्तन आ जाता है। लिंग, वचन और कारक के अनुसार हमें क्रिया का रूप बदलना पड़ता है। उदाहरण के लिए पढ़ना, दादी जी रोज अखबार पढ़ती है। लिखना, मयंक कलम से लिखता है। दौड़ना, चीता तेज दौड़ रहा है। इन वाक्यों में हमने दादी जी के साथ पढ़ती है लगाया क्योंकि दादी जी स्त्रीलिंग है। अगर यहाँ पर दादाजी आता तो यहाँ पर पढ़ता है। इसी तरह से हमारा लिंग, वचन और कारक के हिसाब से क्रिया का रूप परिवर्तित हो जाता है। साथ ही हमने देखा पढ़ना, लिखना, तोड़ना, इन सभी क्रियाओं में पीछे हमने ना शब्द जोड़ा है। अगर हम ना शब्द को हटा देते हैं तो हमारी क्रिया बन जाती है पढ़, लिख, दौड़। ये क्रिया के मूल रूप होते हैं जिनको हम धातु कहते हैं। संस्कृत भाषा में भी हम धातु के विषय में पढ़ते हैं। क्रिया के मूल रूप को ही हम धातु कहते हैं। साथ ही अगर क्रिया के मूल रूप को हम हटा देते हैं तो वाक्य के अंत में ता है, ती है, रहा है, इस तरह के जो शब्द बचते हैं उनको हम सहायक क्रियाएं कहते हैं। इस प्रकार से धातु की परिभाषा हो जाती है। क्रिया के मूल रूप को धातु कहते हैं तथा मूल धातु से ही क्रिया का सामान्य रूप बनाया जाता है। मूल धातु से ही हम अनेक प्रकार की क्रियाएं बना सकते हैं। जैसे पढ़ हमारी मूल धातु है जिसकी सहायता से हम पढ़ता, पढ़ रहा, पढ़ चुका, पढ़ेगा, पढ़ती है, पढ़ा, पढ़ो, पढ़ूंगा, इस तरह से अनेक प्रकार की क्रियाएं बना सकते हैं। मूल धातु की पहचान करने के लिए आप एक शॉर्टकट ट्रिक भी आप इसे कह सकते हैं कि किसी भी धातु के आगे अगर हम तू शब्द लगाते हैं तो वो हमारा वाक्य सही बनना चाहिए। तू पढ़, तू लिख, तू आ, तू जा, तू सुन, तू हंस, इस तरह से हम मूल धातु की पहचान कर सकते हैं। क्रिया के सामान्य रूप के लिए हम मूल धातु में ना शब्द जोड़ देते हैं। जैसे लिख धातु में ना जोड़ने से लिखना बन जाता है, पढ़ धातु में ना जोड़ने से पढ़ना बन जाता है, जिनका प्रयोग हम हिंदी व्याकरण में करते हैं। धातु का मूल रूप से प्रयोग हम ज़्यादातर संस्कृत भाषा में करते हैं। जिसके द्वारा क्रिया की जाती है उसे हम कर्ता कहते हैं, लेकिन क्रिया का जो फल है उसका प्रभाव जिस पर पड़ता है उसे हम कर्म कहते हैं। उदाहरण के लिए शिक्षक ने छात्रों को पढ़ाया, यहाँ पर कार्य कौन कर रहा है? कर्ता। कर्ता यानी शिक्षक, और उसने किसको पढ़ाया? छात्रों को। तो यहाँ पर क्रिया का प्रभाव, पढ़ाने का प्रभाव छात्रों पर पड़ रहा है, इसीलिए छात्रों शब्द हमारा यहाँ पर कर्म है। तो क्रिया का प्रभाव जिसके ऊपर पड़ता है उसी के आधार पर क्रिया को आगे हम दो भागों में बांटते हैं, सकर्मक क्रिया और अकर्मक क्रिया।
akarmakkriya को इंग्लिश ग्रामर में इनट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं और sakarmakkriya को इंग्लिश ग्रामर में ट्रांजिटिव वर्ब कहते हैं। इंग्लिश ग्रामर में भी साथ-साथ आप इनको पढ़ते हैं। आइए आगे sakarmakkriya और akarmakkriya के बारे में जानते हैं। सबसे पहले कुछ उदाहरण देखते हैं। sakarmakkriya नाम से ही पता चल रहा है, sakarmakkriya यानी कर्म के साथ। जिस क्रिया में क्रिया का प्रभाव कर्म पर पड़ता है उसी को हम sakarmakkriya कहते हैं, जिसमें कर्म की प्रधानता होती है। उदाहरण के लिए, बच्चा चादर बिछा रहा है। बच्चा क्या बिछा रहा है? चादर बिछा रहा है। तो बिछाने का जो कार्य है वो चादर पर पड़ रहा है। फल वाला फल बेच रहा है। फल वाला करता है और क्या बेच रहा है? फल बेच रहा है। तो बेचने की जो क्रिया है उसका प्रभाव किसके ऊपर पड़ रहा है? फल के ऊपर पड़ रहा है। तो इन दोनों उदाहरण में हमने देखा कि यहाँ पर कर्म की प्रधानता है। क्रिया का जो फल है उसका सीधा सीधा प्रभाव कर्म पर पड़ता है, इसीलिए यहाँ पर sakarmakkriya है। आइए परिभाषा देखते हैं। जिन क्रियाओं में कर्म की अपेक्षा रहती है या फिर क्रिया का फल सीधा कर्म पर पड़ता है, वहाँ पर sakarmakkriya होती है। sakarmakkriya के विषय में कुछ विशेष बातें जानते हैं, कुछ महत्वपूर्ण जानकारी जानते हैं। सकर्मक अर्थात कर्म सहित, कर्म के साथ। जहाँ क्रिया में कर्म होता है वहाँ पर sakarmakkriya होती है। sakarmakkriya की पहचान के लिए वाक्य में क्या, किसे आदि प्रश्नों के उत्तर मिलने चाहिए। अगर वाक्य में कोई क्रिया है तो उसके आगे हम क्या शब्द या किसे शब्द लगाकर प्रश्न करेंगे तो अगर उसका उत्तर हमें उसी वाक्य में मिलता है तो वही हमारा जो उत्तर मिलेगा वही हमारा कर्म होगा, इसलिए हम इसकी पहचान कर सकते हैं। कभी-कभी ऐसा भी होता है कि एक ही वाक्य में दो कर्म भी होते हैं और जहाँ पर दो कर्म होते हैं तो उसको हम द्विकर्मक क्रिया भी कहते हैं। उदाहरण के लिए, नेहा शिशु को खाना खिला रही है, तो नेहा यहाँ पर करता है, खिला रही है क्रिया है, तो खिलाने का कार्य किसे किया जा रहा है? शिशु को। और शिशु को क्या खिलाया जा रहा है? खाना। तो शिशु और खाना यहाँ पर दो कर्म हैं। विद्या ने गरीब को रोटी दी, क्या दी? रोटी। किसको दी? गरीब को। तो यहाँ गरीब और रोटी दो कर्म हैं। पुजारी भक्तों को प्रसाद बांटता है, क्या बांटता है? प्रसाद। किसको बांटता है? भक्तों को। तो यहाँ पर भी हमारे दो कर्म हैं। शिक्षक बच्चों से निबंध लिखवा रहे हैं, क्या लिखवा रहे हैं? निबंध। किससे लिखवा रहे हैं? बच्चों से। तो इस प्रकार एक ही वाक्य में दो कर्म भी हो सकते हैं और जहाँ पर दो कर्म होते हैं उसे हम द्विकर्मक क्रिया कहते हैं। द्विकर्मक क्रिया की पहचान करने के लिए हम क्रिया के साथ दो सवाल पूछेंगे, या तो क्या, किसे या किसको शब्द लगाकर दो प्रश्न करेंगे। अगर दोनों का उत्तर हमें मिलता है तो वही हमारे दो कर्म होंगे और इसीलिए उस वाक्य में हमारी द्विकर्मक क्रिया होगी। आइए कुछ और उदाहरण देखते हैं। दादी ने बच्चों को कहानी सुनाई। सुनाई यहाँ पर क्रिया है, इसके साथ दो सवाल पूछेंगे हम।
क्या सुनाई? कहानी। किसको सुनाई? बच्चों को। तो दो तरह के सवाल करने पर दोनों के उत्तर हमें वाक्य में मिल गए हैं, इसलिए यहाँ पर बच्चों और कहानी दो कर्म का प्रयोग किया गया है। माली ने पौधों को पानी दिया, देना यहाँ पर क्रिया है। क्या दिया? पानी। किसको दिया? पौधों को। तो यहाँ पर भी हमारे दो कर्मों का प्रयोग किया गया है। इस प्रकार से बड़ी आसानी से हम किसी भी वाक्य में द्विकर्मक क्रिया की पहचान कर सकते हैं। इस प्रकार से हमने देखा सकर्मक क्रिया के भी दो भेद हो सकते हैं। एक कर्मक क्रिया जहाँ पर एक कर्म होता है, द्विकर्मक क्रिया जहाँ पर दो कर्म होते हैं। एक कर्मक क्रिया यानी कि गीता सेब खाती है, क्या खाती है? सेब खाती है। दादी अखबार पढ़ती है, क्या पढ़ती है? अखबार पढ़ती है। सवाल करने पर हमें एक ही कर्म की पहचान हुई, इसीलिए यहाँ पर इन दोनों वाक्यों में एक कर्मक क्रिया है और द्विकर्मक क्रिया के उदाहरण अभी अभी हमने देखे हैं। ऊपर सकर्मक क्रिया के कुछ और उदाहरण भी आप देख सकते हैं। दर्शक फिल्म देख रहे हैं, मीरा स्वेटर खरीद रही है, बाजार में दुकानें सजी हैं। इन सभी उदाहरणों में फिल्म, स्वेटर, दुकानें कर्म हैं, इसलिए ये सारी सकर्मक क्रियाएं हैं। आइए दूसरे प्रकार को देखते हैं, अकर्मक क्रिया, जो कि सकर्मक क्रिया का बिल्कुल विपरीत है। अकर्मक यानी कि जहाँ पर कर्म नहीं होता, क्रिया का फल सीधा कर्म पर नहीं पड़ता बल्कि कर्ता पर पड़ता है, वहाँ पर हमारी अकर्मक क्रियाएं होती हैं। उदाहरण के लिए, लगता है तूफान आया है। क्या आया है? तूफान। तो तूफान यहाँ पर कर्म नहीं है, यहाँ पर कर्ता है। बाहर बारिश हो रही है, क्या हो रही है? बारिश। तो बारिश यहाँ पर कर्ता है, ना कि कर्म है, इसीलिए ये दोनों क्रियाएं यहाँ पर अकर्मक क्रियाएं होंगी। आइए परिभाषा देखते हैं। जिस क्रिया का फल कर्म पर न पड़कर सीधा कर्ता पर पड़ता है उसे अकर्मक क्रिया कहते हैं। अकर्मक क्रिया के बारे में कुछ विशेष बातें देख लेते हैं। अकर्मक यानी कि अजमा कर्म, जहाँ पर कर्म नहीं होता वहाँ पर अकर्मक क्रिया होती है। यदि क्रिया के साथ क्या, किसे, किसको आदि प्रश्न करने पर उत्तर नहीं मिलता है तो वहाँ अकर्मक क्रियाएं होती हैं। कुछ क्रियाएं हैं जो अधिकांशतः अकर्मक ही रहती हैं, जैसे रोना, सोना, उड़ना, निकलना, नाचना, डरना, रहना, उछलना, अकड़ना, चमकना, मरना, इस तरह की क्रियाएं अकर्मक होती हैं, यहाँ पर कर्म की आवश्यकता नहीं होती। उदाहरण के लिए नर्तकी नाच रही है, नाच रही है, यहाँ पर नाचना क्रिया का प्रभाव सीधा नर्तकी पर पड़ता है जो कि करता है। वह जोर से हंसा, हंसने का प्रभाव वह पे पड़ रहा है जो कि यहाँ पर करता है। वह अभी आया है, काव्या दौड़ रही है, इन सभी वाक्यों में कर्म ना होने की वजह से अकर्मक क्रियाएं हैं। इन उदाहरणों में देखिए, वह हंसता है, हंसना अकर्मक क्रिया है। रोगी खांसता है, खांसना अकर्मक क्रिया है। कोयल कूकती है, अकर्मक क्रिया है। बालक सो रहा है, सोना अकर्मक क्रिया है। ये सभी क्रियाएं अकर्मक है, यहाँ पर कर्म की अपेक्षा नहीं रहती है, सीधा इसका फल कर्ता पर पड़ता है। इस तरह से आना, जाना, उठना, बैठना, सोना, रोना, हंसना, चलना, ये सभी प्रकार की क्रियाएँ अकर्मक क्रिया होती हैं।
सकर्मक क्रिया के विषय में एक बात जानना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि कुछ क्रियाओं की प्रकृति सकर्मक होती है, लेकिन वाक्य में अगर कर्म का प्रयोग नहीं भी किया गया है तो उन क्रियाओं को हम अकर्मक क्रिया नहीं कहेंगे। यहाँ पर बच्चों को बहुत कन्फ्यूजन होता है कि यहाँ पर सकर्मक क्रिया है या अकर्मक। अगर वाक्य में कर्म है तो ही हम उसको सकर्मक नहीं मानेंगे। उदाहरण के लिए लड़का लिखता है, तो लिखना क्रिया सकर्मक क्रिया है। अगर यहाँ पर क्या लिखता है, कुछ भी नहीं है, कर्म नहीं दिया गया, फिर भी इस क्रिया को हम अकर्मक क्रिया नहीं मानेंगे। लड़का पत्र लिखता है, यहाँ पर हमारा कर्म है, लेकिन लड़का लिखता है, यहाँ पर हमारा कर्म वाक्य में नहीं है, लेकिन फिर भी ये क्रिया हमारी लिखना क्रिया कैसी है, सकर्मक क्रिया। मोहन खाना खा रहा है, तो मोहन क्या खा रहा है, खाना, यहाँ पर हमारा कर्म है, लेकिन मोहन खा रहा है, खा रहा है, यहाँ पर कर्म नहीं है, फिर भी ये क्रिया हमारी सकर्मक कहलाएगी। वह पुस्तक पढ़ रहा है, क्या पढ़ रहा है, पुस्तक पढ़ रहा है, कर्म है, लेकिन वह पढ़ रहा है, क्या पढ़ रहा है नहीं दिया गया, लेकिन फिर भी ये क्रियाएं हमारी क्या होंगी, सकर्मक। इस प्रकार के उदाहरण बहुत पूछे जाते हैं, कंपटीशन के एग्जाम में भी पूछे जाते हैं। तो जो क्रियाएं सकर्मक होती है, अगर वाक्य में उसका कर्म नहीं है तो भी हमें कंफ्यूज नहीं होना है, वे क्रियाएं सकर्मक क्रियाएं ही होगी। जैसे लिखना, पढ़ना, खाना, ये सभी हमारी सकर्मक क्रियाएँ हैं। अब हमें सकर्मक और अकर्मक क्रियाओं के बारे में कंफ्यूज नहीं होना है। आज के इस वीडियो में हमने विस्तार से जाना क्रिया किसे कहते हैं, क्रिया के कितने प्रकार होते हैं। क्रिया के दो प्रकार होते हैं मुख्य रूप से, अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया। साथ में हमने अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया के बहुत सारे उदाहरण भी जाने, किस प्रकार से अकर्मक क्रिया और सकर्मक क्रिया की हम वाक्यों में पहचान कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में। वीडियो के रिगार्डिंग कोई फीडबैक है ज़रूर दीजिएगा। साथ ही अगले वीडियो में हम जानेंगे संरचना के आधार पर kriyakekitnebhedhoteh हैं। तब तक अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए और पढ़ते रहिए। Thank you very much. Thank you.